मैंने काफी एंडिंग सोची थी बट ये वाली मेरी लिस्ट में नहीं थी। बॉयज सीजन फोर का फाइनल एपिसोड इस सीजन का सबसे बेस्ट एपिसोड है और क्या जबरदस्त क्लिफ हैंगर था। मैं तो एक्साइटेड हो गया हूँ नेक्स्ट सीजन के लिए। पहले तो सबसे बेस्ट ये हुआ कि Soldier boy को वापस ले आए फाइनली। अब वो Homelander के साथ है, मतलब वो उसका साथ देने वाला है। gen v के कैरेक्टर्स की एंट्री हो गई है मेन शो में। न्यूमन को खत्म कर दिया, पर क्यों? बुच्चर जो है वो ठीक हो गया, पर कैसे, और उसको अभी कैंसर है या नहीं। रियान अपने बाप के रास्ते पे चल पड़ा है और प्लान जो है वो स्टार्ट से सेज का ही था। सारे ह्यूमन कैरेक्टर्स को क्यों पकड़ लिया Homelander ने, और Homelander की जो लास्ट वार्निंग थी, जो अनाउंसमेंट थी कि वो सारे सुपर हीरोज के नए दौर को स्टार्ट करने वाले हैं, उसका क्या मतलब है। तो वीडियो में आगे बढ़ूं उससे पहले मैं बता दूं, इस वीडियो में सीजन फोर के स्पॉयलर्स होने वाले हैं। अगर नहीं देखा है तो पहले एपिसोड देख लो, या फिर देखना है तो देख लो। और यार थोड़ा सपोर्ट करो यार, सब्सक्राइब कर दो प्लीज। Homelander ने फिनाले के अंत तक आते आते अब तक का सबसे बड़ा एक्शन लिया है बॉयज के अगेंस्ट, और वो अब तक इस चीज को बचा रहे थे सीजन फाइव के लिए। Homelander ने पूरी दुनिया के सुप्स को इकट्ठा कर लिया है the boys के अगेंस्ट और नॉर्मल ह्यूमंस के अगेंस्ट। दुनिया के किसी भी कोने में अगर कोई बंदा रिटेलिएट करता है तो वहां का जो सूप है वो उसे संभाल लेगा। और एपिसोड के लास्ट में Homelander बैठा रो रहा था, तो मुझे यकीन नहीं हुआ, पर Homelander सच में रो रहा था लिटरली। वहां से जाती है, Homelander उसे हेल्प की भीख मांगता है, तो उसे बताती है कि सारा प्लान उसका ही था स्टार्ट से, और वो पूरा गेम फिर से पलट देती है। वो न्यूमन को एज बेट यूज करती है क्योंकि उसके पास एक वीडियो होती है जिसमें जो प्रेसिडेंट कैंडिडेट है, जिसको वो इतने टाइम से खत्म करना चाहते थे, जिसका नाम था सिंगर, वो बोलता दिखता है वीडियो में कि न्यूमन को पहले ही खत्म कर देना चाहिए था उसके ऑर्डर्स पे। तो यहाँ से पूरा इल्जाम सिंगर पर आ जाता है और इस पॉइंट के बाद सब कुछ इतना जल्दी जल्दी होने लगता है। वो सब न्यूमन को खत्म करने के बाद अलग अलग भागने लगते हैं, पर सेज एक एक करके सारे ह्यूमन बॉयज के मेंबर्स को किडनैप करवा लेती है। केट फ्रेंची को हिप्नोटाइज कर देती है, सैम किमिको को कंट्रोल करता है, सिंडी का रिटर्न देखने को मिला। अगर तुम्हें याद नहीं है तो हमने इसे सीजन टू में देखा था, इस, इसके बाद ये कहीं पे भी नहीं दिखी थी। और इसका Homelander की तरफ होने का मतलब बहुत खतरे वाली बात है क्योंकि शी is powerful और फ्रेजाइल भी है, मतलब उसको कोई भी अपनी बातों में बहुत आसानी से ले सकता है। बट स्टारलाइट वहां से बच के निकल गई, एमएम को भी किडनैप कर लिया जाता है। लास्ट में बिली के पास वायरस की सिरिंज होती है और उसकी बॉडी के अंदर होता है कंपाउंड we. मैं बता रहा हूँ ये बंदा नेक्स्ट सीजन बहुत कुछ करने वाला है और नेक्स्ट सीजन इसका लास्ट सीजन भी होने वाला है। प्रोबेबली इस एपिसोड का सबसे बड़ा क्वेश्चन था कि ए ट्रेन का क्या हुआ, उसको एक सेकंड के लिए भी नहीं दिखाया पूरे एपिसोड में। और ये खास बात है क्योंकि ए ट्रेन अब काफी इंपॉर्टेंट करेक्टर है और वो अब बॉयज की तरफ है और साथ ही वो अकेला है जो कि सेवन के सीक्रेट जानता है जो बॉयज की मदद कर सकते हैं। क्या पता उसे कोई Homelander की कमजोरी का भी पता हो। और एशली ने कंपाउंड भी इंजेक्ट कर लिया था, उसका फिर ट्रांसफॉर्मेशन दिखाया नहीं पूरा, क्या बनी क्या पावर्स थी उसके पास वो नहीं बताया गया। देखना पड़ेगा किस हद तक वो पावरफुल बनती है। बट जैसा उसका करेक्टर है ना, पक्का कुछ गंदी शकल और घटिया पावर्स वाली होगी जिसे देख के गिना जाए। बाईस सीजन में सबसे बड़ी कमी एक ही चीज की थी एंड I think जिसका हम सबको इंतजार था वो फाइनली बंदा आ गया है। मिड क्रेडिट सीन में हमने Soldier boy को दिखाया गया डीप स्लीप में, पर वो अब Homelander को मिल चुका है और उसके जो एक्सप्रेशन थे वो खास थे, क्योंकि उसे देखने के बाद उसे पहले तो एग्रेशन होता है बट फिर उसे बुरा लगने लगता है। आखिर आया तो उसका बाप ही। तो मुझे ऐसा लगता है सीजन फाइव में Homelander और Soldier boy की एक टीम दिखाने वाले हैं, मतलब वो दोनों साथ में बॉयज के अगेंस्ट रहेंगे। Homelander उसको एज वेपन यूज करेगा बॉयज के अगेंस्ट। और मुझे ऐसा भी लगता है कि सीजन फाइव में हमें बाप बेटे का स्ट्रॉन्ग कनेक्शन देखने वाले हैं। और तुम सोच रहे हो कि Soldier boy से कैसे मिला, तो वो कोई बड़ी बात नहीं, क्योंकि अभी सरकार Homelander की है और ग्रेस का कंट्रोल है नहीं, तो Soldier boy की क्रायोस्लीप वाली बॉडी उसे आराम से मिल गई। तो मुझे जब भी लगा ना बंदा बिली की साइड आएगा, ये हमेशा मुझे गलत प्रूव कर देता है। रेयान बिली से मिलने लाया जाता है और उसे ग्रेस लेके आती है। वहां पर काफी अच्छे से उनका कनेक्शन बन गया, बात हो रही थी। यहाँ पे मुझे लगा कि सब कुछ क्लियर है, रेयान बिली का ही साथ देगा। ग्रेस और बुचर रेयान को परसुएड करने का ट्राई करते हैं कि वो Homelander को हरा दे, क्योंकि उनके पास अब एक ही रास्ता है और इसकी ट्रेनिंग वो दोनों उसे देंगे। रेयान को गुस्सा आ जाता है और वो कहता है कि वो ऐसा नहीं करेगा और ग्रेस को खत्म कर देता है धक्का देके और वहां से चला जाता है। मैं बता रहा हूँ ये बंदा खूब ट्राई करता है अच्छा बनने के, लेकिन इसका खून ही गंदा है। तो मुझे ऐसा लगता है कि विलन तो नहीं बन पाएगा, बट ये उतना अच्छा भी नहीं रहने वाला है। ये पॉइंट एपिसोड का सबसे इंटरेस्टिंग और अनएक्सपेक्टेड था मेरे लिए। लाइव टीवी पे Homelander न्यूमन की आइडेंटिटी रिवील कर देता है उसकी आंखों में लेजर मार के। उसका प्लान सिंपल है, वो चाहता है कि अमेरिका पर सूप का रूल हो, क्योंकि उसे लगता है कि सुपर हीरोज नॉर्मल बंदों से सुपीरियर होते हैं। न्यूमन Homelander को कॉल करती है और यहाँ पे रिवील होता है कि शेप शिफ्टर जो थी वो Homelander ने भेजी थी। बात करते करते Homelander न्यूमन को धमकी देता है कि अगर उसने कुछ भी गलत किया तो उसकी बेटी को खत्म कर देगा। यहाँ पे मेरे को ये भी अच्छा नहीं लगा कि उसको इतना बेचारी बना दिया लास्ट तक आते आते। न्यूमन फिर हेल्प मांगते हुई से ताकि वो उसकी बेटी को बचा सके और वो मान भी जाता है। पर पिक्चर बहन का लोड़ा लास्ट में घटिया हरकत कर देता है और सब कुछ बिगाड़ देता है। ह्यूई ने सबको मना लिया था न्यूमन की हेल्प करने के लिए, लेकिन अचानक से वहां पे बुचर आ जाता है और उसने वहां पे कंपाउंड विले रखा है। वो अपने अंदर से कुछ वेनम जैसे टेंटिकल्स निकालता है और न्यूमन को चारों तरफ से कवर करके उसे घुमा देता है और वहां पे न्यूमन के दो हिस्से हो जाते हैं। ह्यूई को काफी गुस्सा आता है इस बात पर क्योंकि वो उसकी दोस्त थी। वहां पे फिर सबकी फट जाती है और वो सारे अलग अलग भागने लगते हैं। इंटरेस्टिंग ये भी होगा कि ह्यूई कैसे रिएक्ट करेगा नेक्स्ट सीजन में, क्योंकि अब तक वो अकेला था जो कि बुचर को सपोर्ट करता था और उसे अपना दोस्त मानता था। विक्टोरिया को खत्म करने की वजह नहीं बताई गई, पर डेफिनेटली यकीन मानो बुचर बिना मतलब कोई भी काम नहीं करता। सो अगर उसने कुछ किया है, उसे खत्म किया है, तो उसकी जरूर कोई ना कोई वजह होगी, शायद वो उनको धोखा दे रही हो और ये बात हमें नेक्स्ट सीजन में रिवील करी जाए और ये बात बिल्ली को पता हो। एक और पॉइंट काफी इंटरेस्टिंग था, यहाँ पे मेरे को थोड़ा अजीब भी लगा था एंडिंग में कि किमी को बोल पा रही, वो बार बार बोल रही थी स्टॉप स्टॉप। अभी हम सबको पता है कि वो बोल नहीं सकती और ये सब उसके पास्ट में जो ट्रॉमा होता है उसकी वजह से उसकी आवाज नहीं आती है, बट फाइनली उसने सच्चा प्यार हो गया है I think उसे फ्रेंची से और वो रिकवर करने लगी है। एक और काफी इंटरेस्टिंग था, बॉयज के क्लाइमेक्स में gen v के कैरेक्टर्स हमें दिखे, सैम और केट। और अगर तुमको नहीं पता तो बता दो कि the boys season five से पहले हमें gen v का सीजन टू देखने को मिलने वाला है। और क्लाइमेक्स में ह्यूई एम एम फ्रेंची को किडनैप करके उसी जगह पे डाल दिया जाएगा I think जहाँ पे मारिया, एम्मा और जॉर्डन है। अगर तुमने gen v देखा है तो तुम्हें पता होगा। और मैंने सोचा था कि इस सीजन में उसके बारे में थोड़ा बताया जाएगा I think मतलब उस जगह के बारे में कुछ बताया जाएगा, बट इन्होंने कुछ भी नहीं बताया। और एक और चीज, हम मुझे ऐसा लगता है कि gen v के सीजन टू में हमें ये सारे कैरेक्टर्स का कैमियो दिखने वाला है। इस वाले सीजन ने काफी अच्छे सेटअप किया सीजन फाइव को। कमियां जरूर थी फिनाले में, काफी कुछ एक्सप्लेन नहीं किया गया, स्टारलाइट की पावर कैसे आ गई और सब कुछ एकदम जल्दी जल्दी कर दिया क्लाइमैक्स में, ये अच्छी बात नहीं लगी मेरे को। ना कोई क्लाइमैक्स फाइट सीन था अच्छा सा जैसे कि हमने सीजन थ्री की एंडिंग में देखा था, बट ये एंडिंग काफी नई पॉसिबिलिटीज क्रिएट करती है because अभी सारे बॉयज किडनैप हो चुके हैं और Homelander क्या करेगा उनके साथ ये देखना काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है because Homelander तड़प रहा है उनको खत्म करने के लिए। पूरा का पूरा ग्रुप अलग हो गया है और बुचर ने जो कंपाउंड भी लिया था उसकी नई पावर्स कितनी पावरफुल होने वाली है Homelander के सामने, ये भी देखना काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है और वो कैसे टक्कर देता है Homelander को, क्योंकि नेक्स्ट सीजन में Homelander पूरे अमेरिका को कंट्रोल करने वाला है। और ये मैं नहीं बोल रहा, ये इसके क्रिएटर ने बताया है, एरिक क्रिपले ने। यहाँ तक आ गए तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करना और वीडियो पसंद आई तो लाइक भी कर देना। मैं तुमसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, बाय।